नमस्कार दोस्तों, क्या सच में अब प्याज के भाव पच्चीस रुपये प्रति किलो के हिसाब से बिकेंगे? साथ साथ क्या प्याज में भयंकर तेजी आएगी? तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अजय। आज हो गया है सोलह अगस्त, मंगलवार का दिन है। आज के वीडियो में हम इसी विषय पर चर्चा करेंगे, क्योंकि आजकल यूट्यूब के माध्यम से कुछ किसानों को भ्रमित करने का काम किया जा रहा है कुछ यूट्यूबर्स के माध्यम से। तो इसी विषय को आज मैं क्लियर करने जा रहा हूं दोस्तों। साथ साथ इस वीडियो में हम देखेंगे अभी के ताज़ा भाव, साथ साथ हड़ताल जो आंदोलन हो रहे हैं उसके बारे में भी चर्चा करेंगे। साथ साथ हम देखेंगे आने वाले समय में अगर तेज़ी आएगी तो वह कितनी आ सकती है, क्योंकि संभावना ही हम लगा सकते हैं। एग्जैक्ट तेज़ी या मंदी की जानकारी कोई भी इंसान किसी भी किसान को दे ही नहीं सकता दोस्तों, यह चीज़ आपको अवश्य ध्यान रखना पड़ेगी। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं अभी के ताज़ा भाव मंडियों में हमें क्या देखने को मिल रहे हैं। तो अगर हम सुपर क्वालिटी की बात करें तो तेरह रुपये से लेकर पंद्रह, साढ़े पंद्रह रुपये तक अलग अलग मंडियों में प्याज के भाव में सुपर क्वालिटी का देखने को मिल रहा है। वहीं अधिकतर प्याज सभी मंडियों में लगभग आठ रुपये से लेकर बारह रुपये के बीच में ही देखने को हमें मिल रहा है। तो ये बात हो गई अभी के ताज़ा भाव की। साथ साथ दोस्तों अगस्त माह में करीब हमें दो से ढाई रुपये प्याज के भाव में सुधार देखने को मिला है। यह सुधार क्यों देखने को मिला है? जो प्याज बारह रुपये, ग्यारह, साढ़े ग्यारह, बारह रुपये तक ही सीमित हो गया था पिछले दिनों में, वह करीब अब चौदह, साढ़े चौदह, पंद्रह रुपये तक भी हमें मंडियों में देखने को मिल रहा है। भाव में सुधार आने का सबसे पहला कारण है कि बारिश को करीब होते हुए दो से ढाई महीने हो चुके हैं। साथ साथ प्याज में अनेक प्रकार की बीमारियां भी लगने लग रही है, तो किसान ने अपना प्याज मंडियों में निकाला है। तो अब किसान के पास जो सौ कट्टे रखे थे वही करीब पैंसठ से सत्तर, सत्तर से अस्सी कट्टों के बीच में ही अब किसान के पास रखा है। किसान ने करीब दस, बीस से पच्चीस प्रतिशत प्याज अपना मंडियों में निकाल दिया इस समय तक। साथ साथ दोस्तों मंडियों में निकालने के बाद किसानों को लेकर अभी कई दिनों से हड़तालें चल रही हैं अलग अलग राज्यों में, जैसे कि महाराष्ट्र में आज सोलह तारीख को पूरी मंडियों बंद है, जहां पे किसानों ने अपना प्याज नहीं बेचा है, तो यह भी असर है। साथ साथ अलग अलग तहसील जिलों में किसान अपने आंदोलन कर रहे हैं प्याज और लहसुन के भाव से, क्योंकि पिछले सात आठ महीनों से किसान को इतने न्यूनतम दाम मिल रहे हैं अपने प्याज और लहसुन के भाव के कि उनकी जो लागत है वह भी अपने प्याज और लहसुन से निकल नहीं रही है दोस्तों। घाटे में अपना लहसुन प्याज किसानों को बेचना पड़ रहा है। तो अलग अलग जैसे कि अभी तेरह अगस्त को उज्जैन में भी हुआ था धरना प्रदर्शन, वहाँ पे एसडीएम को मुख्यमंत्री के नाम ज्ञापन भी दिया था। साथ साथ आज महाराष्ट्र में लगभग सभी मंडियों में प्याज नहीं के बराबर आया है। मध्य प्रदेश में इतना ज़्यादा असर आंदोलन का आज देखने को नहीं मिला है जो सोलह अगस्त को महाराष्ट्र में हो रहा है। यहाँ पे लगभग मंडियों में आवकें तो रही हैं। इसके अलावा दोस्तों यह भी कारण है कि प्याज के भाव थोड़ा सा सुधरे और हर साल अगस्त में थोड़ा सुधार देखने को भी हमें मिलता है। तो यही कारण था कि अगस्त में दो से ढाई रुपये सुधार देखने को मिला है। साथ साथ साउथ की मंडियों में लाल प्याज की आवकें हमें देखने को मिल रही है। मध्य प्रदेश में पिछले दो तीन दिनों से बहुत ज़्यादा बारिश हो रही, तो लगभग कई आसपास के क्षेत्रों में जल भराव भी हमें देखने को मिल रहा है। तो अब बात करते हैं अब आने वाले समय में कितने अधिकतम हमें प्याज के भाव देखने को मिल सकते हैं। तो जैसा कि दोस्तों अभी देखा है हमने कि नाफेड के पास भी ढाई लाख टन प्याज नाफेड ने भी स्टोर किया हुआ है। तो इसके बारे में तो अभी कुछ भी कहना कि सितंबर में ये भाव हो जाएगा, अगस्त के आखिरी में ये भाव हो जाएगा, कुछ भी कहना ठीक नहीं रहेगा। क्योंकि अगर मैंने यहाँ पे कुछ कहा तो मेरी वजह से अगर एक भी किसान गुमराह हुआ तो उसमें दोस्तों उसका नुक्स, किसान का नुकसान तो होगा, साथ साथ मेरा भी नुकसान है। मैं नहीं चाहता कि मेरी वजह से किसी किसान का नुकसान हो। पर यह है कि दोस्तों अलग अलग अब देखना तो होगा, क्योंकि बारिश होगी तो भाव थोड़ा सा तो सुधरेगा एटलीस्ट। पता नहीं कितने अधिकतम इस साल हमें प्याज के भाव देखने को मिल सकते हैं, क्या पता पच्चीस हो, तीस हो, ना भी हो दोस्तों, बीस रुपये पे ही जाके इस साल प्याज टिक जाए, क्या पता बीस रुपये भी हो या ना हो। तो यह सब किंतु परंतु वाली बातें, तो इसीलिए अगर हमारे पास अभी बिल्कुल भी अंदाज़ा लगाने का वो नहीं है दोस्तों माध्यम कि हम लगा के आपको बता पाएँ, क्योंकि हर बार ये होता है कि मैं कोशिश करता हूँ कि एटलीस्ट आपको इतना तो बता दूँ कि इस भाव तक प्याज के दाम हमें देखने को मिल सकते हैं। पर मेरा कोई मकसद नहीं है किसानों को भ्रमित करने का, क्योंकि कोई भी सही अंदाज़ा इस समय लगाने की स्थिति में नहीं सब था दोस्तों इस वीडियो में किसानों को जागरूक करना था और कोई मेरा मकसद नहीं था।
तो यही है।
इस वीडियो के माध्यम से आप सभी लोग जागरूक हो, तो जो भी होगा आने वाले दिनों में उन सब चीज़ों के बारे में चर्चा करके अगर मुझे लगेगा कि मैं अनुमान लगा सकता हूँ, आप लोगों का थोड़ा फ़ायदा करा सकता हूँ, तो मैं ज़रूर से वीडियो बनाऊँगा अगर कुछ कारण मुझे मिलेंगे जिससे कि तेज़ी हमें देखने को मिल सकती है बाज़ार में। पर यह है कि थोड़ा आने वाले दिनों में अभी के मुकाबले बाज़ार सुधरता हमें देखने को मिल सकता है दोस्तों। तो यही था दोस्तों, अगर आज का वीडियो अच्छा लगा हो, बिल्कुल भी थोड़ा सा भी अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अगर नहीं लगा हो तो दोस्तों बिल्कुल सही तरीके से डिसलाइक भी कर दीजिएगा। कमेंट करके बताइएगा कि आपके क्या विचार है इस वीडियो के माध्यम से दोस्तों। साथ साथ अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, Ajay triple zero Ajay Goswami triple zero seven मेरा इंस्टाग्राम, टेलीग्राम सभी जगह का यूज़र नेम है। अगर आपके कोई सवाल हो तो डायरेक्ट मैसेज करके भी आप इंस्टाग्राम पे मुझसे पूछ सकते हैं दोस्तों।